Hi guys, good evening, how are you all doing? आवाज़ सुनाई दे रही है, दिखाई दे रहा हूँ मैं प्रॉपरली? एक बार देख लो और मैसेज कर दो जल्दी से। दो दिन से ये लेक्चर अटक जा रहा है कुछ टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से। होपफुली आज पूरा फाइनली कंप्लीट हो जाए। सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है? एक बार हाँ लिख दो जल्दी जल्दी। सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है तो एक बार हाँ लिख दीजिए भाई। Hello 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 hello, hi Hrithik. हाँ, एवरीथिंग is fine. चलो लेट्स गेट स्टार्टेड then, ठीक है। तो guys welcome to lets crack NEET. तो बीच में थोड़ा दो तीन दिन का पॉज हो गया, अब हम लोग वापस फिर से पढ़ाई रिज्यूम करते हैं। सेल biology आज मैं आपका ख़त्म करवाने वाला हूं, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। इंट्रोडक्शन मैंडेटरी, अब तो जान गए होगे तुम लोग मुझे, ठीक है। मेरा नाम डॉक्टर आनंद मनी है। मैंने अपनी MBBS Vardhman Mahavir medical college and Safdarjung hospital new Delhi से कंप्लीट की है। मेरी ऑल इंडिया रैंक 416 थी जब मैंने अपना मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम दिया था, और अब मैं आपको लगभग पाँच साल से इस प्लेटफॉर्म पे पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। टेलीग्राम चैनल है मेरा, इसको इंस्टॉल कर लो, ठीक है। टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करो, neet प्लस टेलीग्राम चैनल है, इस पे आ जाओ सबके सब, ताकि आपको पीडीएफ्स मिल जाए। जितने भी लेक्चर्स होते हैं उनकी प्लेलिस्ट, उनकी पीडीएफ्स, कोई मेरी क्लास की नोटिफिकेशन, कुछ क्लास कैंसिल हो गया, कुछ क्वेश्चंस, कुछ डीपीपी, सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो पीडीएफ के लिए आप यहाँ पे ये neet प्लस टेलीग्राम चैनल पे इंस्टॉल कर लो, ठीक है। सेकेंडली आपको मैं एक प्लेटफॉर्म पे पढ़ाता हूँ, इसका नाम है अनअकैडमी का प्लस प्लेटफॉर्म, या उसको अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन भी हम लोग कहते हैं, जहां पे आपको इंडिया के टॉप एडुकेटर्स physics, chemmistry और biology पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग neet 2020 के लिए हैं तो तीन महीने का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। अगर neet 2021 या neet 2022 के लिए तो वन ईयर या टू ईयर का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। आपको मेरे साथ इंडिया के सारे टॉप एडुकेटर्स पढ़ाने वाले एक सिंगल स्टॉप पे, मतलब एक सब्सक्रिप्शन आपने ले लिया तो आप 40 प्लस टॉप एडुकेटर से सिंगल प्लेटफॉर्म पे पढ़ सकते हैं। बहुत बच्चे मुझसे पूछते हैं सर क्या मैं सिर्फ बायो का कोर्स ले सकता हूँ? बेटा ऐसा नहीं होता, ठीक है। आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं, मेरे अलावा किसी और टीचर से पढ़ना चाहते हैं, ये सारे टॉप एडुकेटर्स है ना, मेरा भी शक्ल गलती से इसमें दिख जाता है, ठीक है। तो ये सारे टॉप एडुकेटर्स हैं जहां पे आप जिससे पढ़ना चाहते हो, किसी से ही पढ़ना चाहते हो, ठीक है, सिंगल सब्सक्रिप्शन से आप किसी की भी क्लास लगा सकते हो, ठीक है। करना क्या होगा आपको, ये देखो मेरे भी कुछ कोर्सेज चल रहे हैं। अभी मेरा जो सबसे फेमस कोर्स चल रहा है ये रिवीजन कोर्स ऑन biology चल रहा है, जो आपको neet में बहुत अच्छा स्कोर करने में हेल्प करेगा। तो ये रिवीजन कोर्स ऑफ biology पे आप इनरोल कर सकते हैं। neet 2021 के लिए और neet 2022 के लिए भी नए कोर्सेज मेरे लॉन्च हो रहे हैं, जिसको आप इनरोल कर सकते हैं, ठीक है। करना क्या होगा आपको, आपको अनअकैडमी का लर्नर्स ऐप इंस्टॉल करना है। प्लस पे आओगे, प्लस पे आपका प्राइसिंग है, देखो एक महीने का 6000 है, तीन महीने का पंद्रह हजार है, छह महीने का चौबीस हजार है, बारह महीने का तीस हजार है और तुम्हारा चौबीस महीने का छत्तीस हजार है। सबसे सस्ता ये पड़ता है, सबसे सस्ता पड़ता है ये आपको पंद्रह सौ रुपये महीने से भी कम का पड़ता है, ठीक है। यहाँ पे रेफरल कोड डालो आनंद, यहाँ देख लो आनंद लिखा हुआ है, ये रेफरल कोड डाल के अप्लाई करोगे तो ये प्राइस तुम्हारा हो जाएगा बत्तीस हजार चार सौ, ये सत्ताईस हजार हो जाएगा। तो सब पे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा जैसे ही आप ये रेफरल कोड आनंद डाल दोगे, और आपको अनअकैडमी के दरवाजे आपके लिए खुल जाते हैं। मतलब आप सारा का सारा अनअकैडमी के जितने भी कोर्सेस है उसको आप इनरोल कर सकते हो, उनसे पढ़ सकते हो। ये नहीं है कि आप लिमिटेड नंबर ऑफ टीचर से पढ़ सकते हो, आप किसी भी टीचर से सिर्फ ये रेफरल कोड आनंद यूज करोगे और आप पढ़ पाओगे, ठीक है। बेनिफिट एडिशनल क्या मिलता है मेरे कोड यूज करने का कि आपको टेन परसेंट के डिस्काउंट के साथ साथ आपको मतलब जैसे तुम हो गए ना मेरे स्टूडेंट हो गया तो वो मेंटरशिप मिल जाता है, it is like a social currency, right. तो इसलिए आपको रेफरल कोड आनंद यूज करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं भाई, बिना टाइम गवाए, तुम लोग का दो दिन खराब हुआ है तो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड गाइस। चलो हाँ जी, हैं, चलो थैंक यू जैनम, वेरी गुड यार, तुम लोग का बहुत ज्यादा प्यार मिलने लगा है, मतलब thank you so much guys, मतलब I am overwhelmed, ठीक है, बहुत बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। चलो लेट्स गेट स्टार्टेड। हाँ जी, तो स्टार्ट करते हैं सेल चैप्टर। अगेन ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है, दो क्वेश्चन सेल स्ट्रक्चर से आता है और तीन क्वेश्चन सेल डिवीजन से होता है। याद रखना सेल डिवीजन चैप्टर छोटा है लेकिन क्वेश्चन ज्यादा सेल डिवीजन से आता है, you have to keep this in mind. चलो लेट्स गेट स्टार्टेड। हाँ जी, तो क्या है भाई, एनसीईआरटी माता का जय कहते हैं और शुरू करते हैं आज का सेशन। भाई प्लीज कुछ पंगा ना होना। हाँ चलिए, तो हम लोग क्या देख रहे थे, हम लोग अभी तक देखे, हम लोग देखे कि भाई कि हम सेल की बात करते हैं। तो सेल मेरा क्या है, हमको ये पता है, cell is the structural and functional unit of life in all living organism, ठीक है। Every living organism is composed of cell, so cell is the structural and functional unit of life in all living organism. पहला सेल जो डिस्कवर किया था हमारे हुक चचा ने किया था, ही वाज अ फिजिसिस्ट, ठीक है। तो तुम्हारे लेबोरेटरी में क्यूरेटर था मैग्नीफाइंग ग्लास का, तो उसने तुम्हारा देखा था रॉबर्ट हुक। तो रॉबर्ट हुक चचा ने हमारा डिस्कवर किया था, रॉबर्ट हुक का नाम दिया है नहीं दिया है, चलो लिख लो भाई। रॉबर्ट हुक तुम्हारा कॉर्क सेल है ना, रॉबर्ट हुक कॉर्क सेल, ठीक है। अच्छा, सिंपल माइक्रोस्कोप से इन्होंने देखा था, ठीक है। उसके बाद हमारे एवी लियोन हुक साहब थे, एवी Leeuwenhoek, Anton von Leeuwenhoek, he first described a living cell, he first described a living cell, ठीक है। एंड रॉबर्ट ब्राउन जो थे इन्होंने न्यूक्लियस डिस्कवर किया था, रॉबर्ट ब्राउन जो थे इन्होंने न्यूक्लियस डिस्कवर किया था। कुछ एक्स्ट्रा साइंटिस्ट के नाम मैं आपको लिखवाऊंगा, कुछ आज का साइंटिस्ट के नाम आपको लिखवाऊंगा, ठीक है। अच्छा, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, इस पे क्वेश्चन आया हुआ है एम्स में, ठीक है। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप कौन सा, नॉल एंड रुस्का, Knoll and I am not sure about the spelling, ठीक है, फीलिंग समझ आना, ठीक है, इतना काम चल जाएगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप पे क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक। तो तुम्हारा लिविंग सेल जो है वो कौन है? एवी लियोनहुक, रॉबर्ट ब्राउन न्यूक्लियस, और उसके बाद तुम्हारा माइक्रोस्कोप के इन्वेंशन के बाद आपको डिफरेंट डिफरेंट सेल्स मिलते रहे, ठीक। अच्छा, सेल थ्योरी क्या था? सेल थ्योरी का तीन पोस्टुलेट था, इसमें साल आपको याद रखना है, इसमें आपको साल याद रखना और दो तीन इंपॉर्टेंट बातें भी याद रखनी है। क्या याद रखनी है? पहला कि 1838 में एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था Matthias Schleiden, he was a German botanist, इस पे भी क्वेश्चन आ गया था, ठीक है। अब वो जर्मनी में पैदा हुआ, इटली में पैदा हुआ, फ्रांस में पैदा हुआ, ये आपको याद रखना पड़ेगा। And he observe the plants and gave that all plants are, all plants are of different kinds of cells which forms tissue. मतलब सेल से टिश्यू बना, टिश्यू से ऑर्गन बना, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम बना, एंड ऑर्गेनिज्म से, ऑर्गन सिस्टम से ऑर्गेनिज्म बना। तो बोला क्या कि जितने सेल्स है, डिफरेंट टाइप्स के सेल्स के टिश्यू बन गए यहाँ पे, ठीक है। सेम टाइम पे, सेम टाइम पे तुम्हारा एक और साइंटिस्ट था जिसका नाम था थियोडर श्वान, थियोडर साइंटिस्ट था, he was a British zoologist. Same time पे, लगभग सेम टाइम लिखा है वहां, लेकिन 1838 है, यहाँ पे 1839 है। And he studied animal cells, he studied animal cells. तो अगर क्वेश्चन पूछे हु डिस्कवर्ड एनिमल सेल्स, तो आपका आंसर थियोडर श्वान आ जाएगा, ठीक है। लिविंग सेल में तुम्हारा एनिमल सेल ही एंटोन वॉन लियोनहुक, ठीक है, देख लो लिविंग सेल में एंटोन वॉन लियोनहुक ने भी एनिमल सेल को ही डिस्कवर किया था, बट अगेन पूरा प्रॉपर सेल मेम्ब्रेन वगैरह सब कुछ जो देखा था, तो ही it was discovered by Theodor Schwann. Theodor Schwann देख, देखा क्या कि they had a thin outer layer which is today known as plasma membrane. तो याद रखिएगा ये दो चीज आपको बिल्कुल ध्यान से रखना है। First living cell that was an animal cell, it was discovered by A V Leeuwenhoek, ठीक है। But first animal cell bound together by a plasma membrane, है ना, प्लाज्मा मेम्ब्रेन का जो डिस्कवरी बाद में, उसके बाद में स्ट्रक्चर हमने अलग-अलग देखा, बट वो डिस्कवरी जो है प्लाज्मा मेम्ब्रेन की वो थियोडर श्वान ने की थी। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, इस चीज को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। And he concluded based on his studies that the presence of cell wall, the presence of cell wall is unique characteristics of plant cell. मतलब दोनों चीज है, एनिमल सेल के लिए बताया प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, प्लांट सेल के लिए बताया सेल वॉल है। ये दोनों काम श्वान ने किया है, इंपॉर्टेंट है, ये दोनों काम श्वान ने किया है। समझ में आ रहा है बच्चों, है ना? ये दोनों काम श्वान ने किया है, ये this is important, you have to keep this in mind, ठीक है। दोनों काम श्वान ने किया है, मैं बार बार रिपीट करता हूं, इस पे कंफ्यूजन आता है बच्चों का। प्लांट लगता है तो तुम लोग सोचते हो कि भाई मैथियास स्क्लेडन है, लेकिन नहीं, दोनों काम श्वान ने किया, you have to keep this in mind, ठीक। अच्छा, on the basis of this Schwann propose the hypothesis that bodies of animals and plants are cells and products of cells. यहां पे देखो, मतलब मैथियास स्क्लेडन जब प्लांट के लिए बोला था तो थियोडर श्वान ने दोनों को मिला के ये पोस्टुलेट दिया, क्या कि, कि they propose that the bodies of plants and animals are composed of cells. इस चीज को आपको ध्यान में रखना है बेटा।
बेटा फिर से बता रहा हूं मैं, प्लांट का सेल मेम्ब्रेन और एनिमल का सेल वॉल दोनों का डिस्कवरी जो है वो थियोडर श्वान ने किया था। ही ओनली टोल्ड that कि animal cells have a outer membrane जिसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं, plant cell have a unique membrane like structure जिसको सेल वॉल कहते हैं। तो ये दोनों काम श्वान ने किया था, ठीक है। उसके बाद श्वान और तुम्हारा स्क्लेडन दोनों मिलके फॉर्मुलेट किया सेल थ्योरी को, जिसको हम कहते हैं, जिसको हम कहते हैं that the cell is the structural and functional unit of life in all plants and animal cells, right? The cell is the structural and functional unit of life in all plants and animal cells. ये दो पॉइंट हो गया, ठीक। अच्छा, दूसरा क्या है, इन्होंने ये नहीं बताया कि how new cells were formed. तो उसके बाद 1855 में, अगेन ये ईयर इंपॉर्टेंट है, 1838 मैथियास स्क्लेडन, 1839 थियोडर श्वान और 1855 रुडोल्फ विर्चो, ये तीनों ईयर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो 1885 में मेरा रुडोल्फ विर्चो ने कहा ओमनिस सेल्युला ई सेल्युले, omnis cellula e cellulae, that cells arise from pre existing cells. So दो पॉस्टुलेट हो गया, all living organisms are compose of cell and products and all cells arise from pre existing cells. तो तीन साइंटिस्ट है, Theodor Schwann, Matthias Schleiden and Rudolf Virchow. ये आपको ध्यान से देख के रखना है, ईयर भी इंपॉर्टेंट है, कहां कौन पैदा हुआ है वो भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। German botanist and British zoologist, I hope आपको याद हो गया होगा। हाँ जी, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बच्चों, आगे बढ़ते हैं। हाय दिनेश, थैंक यू बेटा, है ना। चलो अब आगे आते हैं, an overview of the cell. अगर हम पूरे एक सेल का ओवरव्यू देखें तो सेल बेसिकली दो तरह के सेल्स होते हैं, एक प्रोकैरियोटिक सेल होंगे, एक यूकैरियोटिक। प्रो मतलब प्रिमिटिव टाइप न्यूक्लियस, यू मतलब ट्रू न्यूक्लियस, ठीक है। तो अगर प्रिमिटिव टाइप न्यूक्लियस है तो प्रोकैरियोटिक सेल है, अगर ट्रू न्यूक्लियस है तो यूकैरियोटिक सेल है। कहानी है इसमें ऐसा कुछ ऐसा है नहीं, ठीक है। मतलब सिर्फ मतलब मान लो कि अगर हम यूकैरियोटिक सेल की बात करेंगे तो they have a dense membrane bound structure and they are called nucleus which is absent in prokaryotic cells, ठीक है। तो cells have membrane bound nucleus called eukaryotic cell, whereas cells that lack a membrane bound nucleus are called prokaryotic cells, ठीक है। साइटोप्लाज्म दोनों में प्रेजेंट हो गया, साइटोप्लाज्म दोनों में प्रेजेंट होंगे, ठीक है, और सेल्यूलर एक्टिविटी दोनों में होता है, and these organisms are in a living state, है ना, लिविंग स्टेट क्योंकि इसमें मेटाबॉलिक रिएक्शंस होते रहते हैं, मतलब प्रोटीन सिंथेसिस हो रहा है, लिपिड सिंथेसिस हो रहा है, कार्बोहाइड्रेट का ब्रेकडाउन हो रहा है, सब कुछ यहां पे होते जा रहा है, ठीक है। अच्छा, यूकैरियोटिक सेल्स के छोटे छोटे कंपार्टमेंट है, सेल के अंदर आ जाएगा, इसको हम कहते हैं सेल ऑर्गेनेल्स।
जो सेमी ऑटोनॉमस होते हैं, most of the cell organelles are semi autonomous, most of them, I am not telling all the cell organelles are semi autonomous, most of the cell organelles are semi autonomous, मतलब ज्यादातर फंक्शन वो खुद से कर लेते हैं, ज्यादातर फंक्शन वो अपने खुद से कर लेते हैं। जैसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गया, ये सेमी ऑटोनॉमस नहीं है, ठीक है। गोल्जी कॉम्प्लेक्स हो गया, ये भी सेमी ऑटोनॉमस नहीं है। लाइसोसोम हो गया, ये भी सेमी ऑटोनॉमस नहीं है। माइटोकॉन्ड्रिया है, ये सेमी ऑटोनॉमस है। माइक्रोबॉडीज है, ये भी सेमी ऑटोनॉमस नहीं है। वैक्यूल्स है, ये भी सेमी ऑटोनॉमस नहीं है। तो माइटोकॉन्ड्रिया, प्लास्टिड्स, ये मेरे सेमी ऑटोनॉमस होंगे, बाकी ये सब सेमी ऑटोनॉमस नहीं होंगे, ठीक है। प्रोकैरियोटिक सेल में मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनेल भी एब्सेंट होता है, ठीक है। राइबोसोम जो है, राइबोसोम के पास कोई भी मेम्ब्रेन नहीं होता, राइबोसोम के पास कोई मेम्ब्रेन नहीं होता। प्रोकैरियोट्स में सेवेंटी एस होता है, यूकैरियोट में एट्टी एस होता है, ठीक है। प्रोकैरियोट्स में सेवेंटी एस होता है, यूकैरियोट्स में एट्टी एस राइबोसोम प्रेजेंट होता है, ठीक है। प्रोकैरियोट्स में, यूकैरियोट्स में सेवेंटी एस राइबोसोम सेल ऑर्गेनेल्स के अंदर में प्रेजेंट होता है, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर सेवेंटी एस होगा। जनरल केस में अगर हम साइटोप्लाज्म की बात करें तो prokaryotic cytoplasm have seventy S ribosome and eukaryotic cytoplasm have eighty S ribosome, ठीक। एनिमल के पास एक और होता है, इसको हम कहते हैं centrosome, that helps in division. अभी हम सेंट्रोसोम पे भी बात करेंगे, सेंट्रोसोम पे भी हम बात करेंगे। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो यहाँ पे निकल के आता है कि सेंट्रोसोम भी मेम्ब्रेन बाउंड नहीं होता, it is also non membrane bound, इसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। अब कुछ कंफ्यूजन आएगा तुम लोग को यहाँ पे, देखो एनसीईआरटी थोड़ा सा घुमाएगी तुम लोग को यहाँ पे। क्या है पहला चीज जिस पे एनसीईआरटी आपको घुमाती है, उसको हम कहते हैं कि अगर स्मॉलेस्ट सेल पूछे, अगर स्मॉलेस्ट सेल पूछे और तुम्हारा ऑप्शन माइकोप्लाज्मा और पीपीएलओ दोनों दिया है तो तुम पीपीएलओ मार्क करोगे। याद रखना, अगर स्मॉलेस्ट सेल पूछे, अगर स्मॉलेस्ट सेल पूछे, ऑप्शन अगर आपका तुम्हारा माइकोप्लाज्मा और पीपीएलओ दोनों दिया है तो तुम पीपीएलओ मार्क करोगे, हमेशा याद रखना, ठीक है। स्मॉलेस्ट सेल, स्मॉलेस्ट सेल, ठीक है, माइकोप्लाज्मा और पीपीएलओ पूछे तो पीपीएलओ मार्क करोगे, याद रखना इसको, ठीक है। हाँ जी, तो माइकोप्लाज्मा the smallest cell that is 0.3 micrometer in length, और ये मेम्ब्रेन नहीं होता, it also lacks a membrane. Mycoplasma लिख लो, इट लैक्स अ मेम्ब्रेन, ठीक है, याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट है, इस पे क्वेश्चन आया हुआ है। Mycoplasma also lacks a membrane, ठीक। अच्छा, आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है, in length while bacteria, bacteria length है 3 से 5 माइक्रोमीटर, ठीक है। वायरस सबसे छोटा हो जाएगा, वायरस बैक्टीरियल फिल्टर के थ्रू क्रॉस कर जाता है, वायरस का हो जाता है 0.02 माइक्रोमीटर, ठीक। मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में बात करें तो आरबीसी मेरा 7 माइक्रोमीटर है लगभग, ठीक है। नर्व सेल लॉन्गेस्ट होता है, लार्जेस्ट सेल ऑस्ट्रिच का अंडा है, नर्व सेल लॉन्गेस्ट हो गया, ठीक है, ह्यूमन नर्व सेल लॉन्गेस्ट हो गया, ठीक है।
और ऑस्ट्रिच का अंडा लार्जेस्ट होता है, ठीक है। अब देखो सेल्स डिस्क शेप्ड हो सकते हैं, पॉलीगोनल हो सकते हैं, कॉलमनर हो सकते हैं, क्यूबॉइडल हो सकते हैं, थ्रेड लाइक हो सकते हैं और इरेगुलर हो सकते हैं, ठीक है, बेस्ड ऑन द फंक्शन। तो एग्जांपल कुछ कुछ आपके आ गया, आरबीसी मैच्योर बाइकनकेव होगा, ठीक है, इमेच्योर है तो राउंड होगा। डब्ल्यूबीसी मेरा एमीबॉइड होगा, कॉलमनर एपिथेलियल सेल लॉन्ग और नैरो, तुम्हारा nerve cell branched elongated, tracheid elongated water का कंडक्शन करेगा, और मेसोफिल सेल राउंड होगा जो क्लोरोप्लास्ट स्टोर करके रखता है, विच हेल्प्स इन फोटोसिंथेसिस। तो आपको इन सब का स्ट्रक्चर याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं प्रोकैरियोटिक सेल्स पे। अब आते हैं प्रोकैरियोटिक सेल्स। हाँ जी बेटा, नर्व सेल का शेप इलोंगेटेड, ठीक है। लार्जेस्ट सेल हो गया ऑस्ट्रिच एग, ठीक है। लार्जेस्ट सेल में लिख लो ऑस्ट्रिच एग। लार्जेस्ट सेल अगर बात करें तो लार्जेस्ट सेल हो गया ऑस्ट्रिच एग, यहां पे लिख लो, ठीक है। लॉन्गेस्ट नर्व और स्मॉलेस्ट हम लोगों ने देख लिया। अगर माइकोप्लाज्मा या पीपीएलओ में से कोई एक चूज करना हो आप उसको चूज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला, अब आते हैं प्रोकैरियोटिक सेल्स पे। तो प्रोकैरियोटिक सेल्स में सब कुछ आ गया, mycoplasma, PPLO and bacterial cell. Pro मतलब प्रिमिटिव, कैरियोटाइप मतलब न्यूक्लियस। तो अगर प्रिमिटिव टाइप न्यूक्लियस है मेरा तो उसको हम प्रोकैरियोटिक सेल्स कहते हैं। So the prokaryotic cells are represented by क्या भाई? प्रोकैरियोटिक सेल्स आर रिप्रेजेंटेड क्या क्या आ गया? बैक्टीरिया आ गया, हमने पढ़ा है, एल्गे आ गया, साइनोबैक्टीरिया आ गया तुम्हारा, माइकोप्लाज्मा आ गया और पीपीएलओ, ठीक है, प्लूरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म। अगेन हमने बता दिया स्मॉलेस्ट कौन कौन सा है। इसमें पीपीएलओ और माइकोप्लाज्मा जो है तुम्हारा नहीं आता। अच्छा, इसमें क्वेश्चन आता है तुम्हारा, क्वेश्चन आता है इसमें कि gas vacuole green sulphur bacteria में प्रेजेंट होता है, लिख लो गैस वैक्यूल। तुम लोग का ये एमसीक्यू एम्स का क्वेश्चन सॉल्व करा रहे हैं, ठीक है। ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया में होता है। क्रोमैटोफोर्स, ये अभी हम लोग पढ़ेंगे, क्रोमैटोफोर्स साइनोबैक्टीरिया में होता है and it helps in photosynthesis, it helps in photo फोटोसिंथेसिस, ठीक है। अच्छा ठीक है, तो these are generally smaller and multiply more rapidly than eukaryotic cells. बहुत अच्छी बात है, ठीक है। शेप अलग-अलग हो सकता है। शेप कैसा हो गया, बैसिलस, रॉड शेप, इसका तुमको स्ट्रक्चर याद नहीं करना, ना इसका एग्जांपल याद करना। जैसे कॉकस का स्ट्रेप्टोकॉकस हो जाएगा, बैसिलस का तुम्हारा बैसिलस वॉल्यूटेंस या कुछ भी आ जाएगा, स्पाइरुलम वॉल्यूटेंस आ जाएगा, ठीक है। कॉकस का तुम्हारा डिप्लोकॉकस आ गया, विब्रो कॉमा, विब्रो में आ जाएगा, विब्रो कॉलेरा आ गया, स्पाइरुलम का स्पाइरुलम वॉल्यूटेंस आ गया। बट अगेन इस पे क्वेश्चन कई सालों से नहीं आया है, तो स्ट्रक्चर पे मुझे नहीं लगता कि स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरियल सेल पे आपके क्वेश्चन आएगा, ठीक है। चलिए तो अब आते हैं तुम्हारा क्या स्ट्रक्चर या क्या क्या फंक्शन होता है। तो जनरली बैक्टीरियल सेल जो है उनको हम चार पार्ट में डिवाइड करते हैं बेस्ड ऑन द टेक्निक. इसको हम कहते हैं ग्राम स्टेनिंग, लिख लो, इसको हम कहते हैं ग्राम स्टेनिंग। क्या होता है ग्राम स्टेनिंग में, हमको पता करना है या तो बैक्टीरिया मेरा ग्राम पॉजिटिव है या बैक्टीरिया मेरा ग्राम नेगेटिव है। तो हम क्या करते हैं, हम सबसे पहले उस पर डालते हैं क्रिस्टल वॉयलेट। क्या करते हैं, क्रिस्टल वॉयलेट डालते हैं। क्रिस्टल वॉयलेट डालने से क्या हुआ कि मेरा जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है वो भी वॉयलेट का हो जाएगा, नेगेटिव बैक्टीरिया है वो भी वॉयलेट इन कलर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर हम उसमें डालते हैं आयोडीन। आयोडीन डालेंगे तो क्या होगा, अगेन यहाँ पे ये भी पर्पल या ब्लू वॉयलेट्स पे रह जाएगा और ये भी वॉयलेट पे आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम इसको वॉश करते हैं पहले पानी से और फिर हम वॉश करते हैं इसको इथेनॉल से। पहले हम पानी से वॉश करते हैं, फिर हम वॉश करते हैं इसको इथेनॉल से। इथेनॉल से वॉश करते हैं तो क्या होता है कि ये वाला जो कलर है ये पर्पल ही रह गया, ठीक है, और ये वाला जो कलर है ये कलरलेस हो गया। ये मेरा पर्पल ही लग गया और ये वाला जो है ये हो गया कलरलेस, ठीक है। फिर इसके बाद हम क्या करते हैं, हम इसको ऐड करते हैं यहाँ पे सैफ्रनिन। यहाँ पे हम ऐड करते हैं सैफ्रनिन। जब हम सैफ्रनिन ऐड करते हैं तो ये पर्पल का पर्पल ही रह जाता है और ये रह जाता है तुम्हारा, इसका कलर जो हो जाता है, इसका कलर हो जाता है पिंक, इसका कलर हो जाता है पिंक। तो ये जो पिंक वाला है ये मेरा ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया है, ये जो पर्पल वाला रह गया ये मेरा ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है। इस स्टेनिंग टेक्निक को हम ग्राम स्टेनिंग कहते हैं। और इससे तीन कंक्लूजन आता है। पहला कंक्लूजन कि जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है, इसके पास थिक लेयर का बना हुआ रहता है, लो लिपिड कंटेंट होता है एंड सिंगल लेयर्ड होता है। ये तीन कंक्लूजन इससे पहुंचता है। ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया क्या है कि तुम्हारा थिक लेयर्ड है, लिपिड इसमें कम है and it is made up of a single layer. अगर हम ग्राम नेगेटिव की बात करें, अगर हम ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया की बात करें तो ग्राम नेगेटिव में क्या हो जाएगा, नेगेटिव बैक्टीरिया मेरा हो गया थिन लेयर्ड, ठीक है, और दो से तीन लेयर का होता है, दो से तीन लेयर का होता है, ठीक है, और ये इसमें लिपिड कंटेंट ज्यादा होता है, इसलिए लिपिड कंटेंट वॉश ऑफ हो जाता है, लिपिड कंटेंट इसमें ज्यादा होता है इसलिए लिपिड कंटेंट वॉश ऑफ हो जाता है जब हम इसको अल्कोहल से करते हैं। तो इस तरह से बेसिकली ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया को हम डिस्टिंग्विश करते हैं। ज्यादातर पैथोजेनिक फॉर्म्स जो हमको मिलते हैं वो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में होता है। जनरली जितने पैथोजेनिक फॉर्म्स हमको मिलते हैं, जैसे तुम्हारा स्टेफाइलोकोकस वगैरह ये सब जो हो गया, ये सब तुम्हारे ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया ही होते हैं जो ज्यादा पैथोजेनिक इन नेचर होते हैं, ठीक है। बेटा माइकोप्लाज्मा सेल वॉल लैक करता है, हाँ सेल वॉल लैक करता है बाबू, बट क्वेश्चन तुम्हारा जैसे एनसीईआरटी जो neet में क्वेश्चन फ्रेम होता है ना कि दे लैक अ मेम्ब्रेन, तो आता है उसमें आंसर तुमको टिक लगाना पड़ता है कि माइकोप्लाज्मा लैक्स अ मेम्ब्रेन, ठीक है, टेंशन मत लो, जो बता रहा हूं उसमें है ना, mycoplasma they lack a membrane, ऐसे क्वेश्चन आता है, मेम्ब्रेन टर्म यूज होता है, सेल वॉल यूज नहीं करता, इसलिए मैंने आपको मेम्ब्रेन के फॉर्म में बनाया। You are absolutely right, they lack a cell wall, ठीक है, डोंट वरी अबाउट दैट। हाँ जी, हाँ जी, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यही देखो टिपिकल यूकैरियोटिक सेल दस से बीस माइक्रोमीटर, वायरस 0.02, यहां पे देखो पीपीएलओ 0.1 हो गया और वहां पे 0.3 था, और टिपिकल बैक्टीरियल सेल तुम्हारा वन से माइक्रोमीटर होता है, ठीक है। अब आते हैं मुद्दे पे, क्या-क्या चीज होता है प्रोकैरियोटिक सेल में। तो प्रोकैरियोटिक सेल में क्या है कि अ सेल वॉल, तीन कैप्सूल लेयर होता है, अभी हम सेल वॉल का बात करेंगे, ठीक है। The cell wall except in mycoplasma. अब देखो यहां पे देखो एनसीईआरटी में क्या लिखा है, एनसीईआरटी में क्या लिखा हुआ है, यहां पे देखो, यहां पे देखो क्या लिखा हुआ है, ऑल एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन नहीं है, इसीलिए एनसीईआरटी का लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखो क्या लिखा हुआ है एनसीईआरटी में, क्या लिखा है, all, all prokaryotes have a cell wall and surrounding the cell membrane except in mycoplasma, ठीक है। अब इसका दो मतलब निकल सकता है, इसका दो मतलब निकल सकता है अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी। पहला मतलब ये निकल सकता है कि सेल वॉल नहीं है, सेल मेम्ब्रेन भी नहीं है। दूसरा मतलब ये निकल सकता है कि सेल वॉल नहीं है, सेल मेम्ब्रेन होता है, ठीक है। तो यहां पे एनसीईआरटी कंफ्यूज कर जाता है। बस तुमको इतना याद रखो, अगर कहीं क्वेश्चन आपको दिख जाए विच लैक्स अ मेम्ब्रेन, अगर मेम्ब्रेन कहीं वर्ड यूज किया, मेम्ब्रेन वर्ड है तो माइकोप्लाज्मा होगा, याद रखना, ठीक है, क्योंकि यहां पे ये कॉन्ट्राडिक्टरी है स्टेटमेंट और हम लोग को एनसीईआरटी के प्रोस्पेक्ट से ही देखना पड़ता है। आई बात समझ में?
हाँ जी, ठीक है, कोई डाउट होगा तो कमेंट करना, मैं कमेंट देख लूंगा थोड़ी देर में, ठीक। अब इसके अंदर जो फ्लूइड फील्ड होता है इसको हम कहते हैं साइटोप्लाज्म। फ्लूइड फील्ड मैट्रिक्स जो है इसको हम कहते हैं cytoplasm. And there is no well defined nucleus, यहां पे न्यूक्लियस एब्सेंट है। Genetic material is encased in a region called nucleoid, genetic material is encased in a region called nucleoid. तो genetic material is basically naked, मतलब they are not enveloped by a nuclear membrane. और यहाँ हिस्टोन प्रोटीन्स भी एब्सेंट होते हैं, लिख लो, यहाँ पे हिस्टोन प्रोटीन्स एब्सेंट होते हैं, लिख लो, हिस्टोन प्रोटीन्स आर एब्सेंट। एंड इसके बदले हमको क्या मिलता है, इसके बदले हमको मिलता है पॉलीअमाइंस, पॉलीअमाइंस आर प्रेजेंट, याद रखिएगा, ठीक है। इसके बदले हमको क्या मिलता है, हमको इसके बदले पॉलीअमाइंस मिल जाता है यहाँ पे, ठीक है। तो histone proteins are absent and polyamines are present, ठीक है। अब यहाँ पे देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज, in addition to genomic DNA, यहाँ पे देख लो ध्यान से, genomic DNA, the single chromosome circular DNA, single chromosome circular DNA may have say small circular DNA outside the genomic DNA, ठीक है। इससे क्या कंक्लूजन पे पहुंच रहे हो, डबल स्टैंडर्ड डीएनए है, सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए है। यहां पे जो ये कह रहा है single genomic single chromosome circular DNA, तो इसका सर्कुलर डीएनए डबल स्टैंडर्ड है या सिंगल स्टैंडर्ड है, कमेंट करके बताओ। सर्कुलर डीएनए इसका डबल स्टैंडर्ड है या सिंगल स्टैंडर्ड है? हाँ सिद्धि, वो मैं समझ गया बेटा, I can I I complete, मैं अगेन बोल रहा हूँ ना बाबू, एनसीईआरटी में बहुत चीजें बेतुका दिया रहता है, क्या करोगे, मानना पड़ेगा ना। तो तुम जो ऑप्शन जैसे क्वेश्चंस आए हैं उस क्वेश्चन के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। एम्स में दो बार ऐसा क्वेश्चन, वो मेम्ब्रेन वाला, ठीक है, तो इसलिए मैं बता रहा हूं, मैं खुद कंफ्यूज हो जाता हूं उन क्वेश्चंस में, तभी मैं आपको बता रहा हूं, है ना। कुछ लोग सिंगल कह रहे हैं, कुछ लोग डबल कह रहे हैं। बेटा ट्वेल्थ क्लास पूरा हो गया है ना जी, डबल होता है, ठीक है, हाँ जी हाँ जी हाँ जी, ठीक है, यस, ठीक है। और यहाँ पे पॉलीअमाइंस प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। These are smaller DNA called plasmid. तो दो तरह का डीएनए है, एक न्यूक्लियर या इसके न्यूक्लॉइड वाला डीएनए है, ठीक है, जो उसका अपना क्रोमोसोम है, सिंगल क्रोमोसोम होगा यहाँ पे, ठीक है, तो single chromosome slash circular DNA. अच्छा, दूसरा क्या है, दूसरा क्या है कि उसके पास एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल जेनेटिक मटेरियल होता है, जिसको हम प्लाज्मिड डीएनए भी कहते हैं, जिसको हम प्लाज्मिड डीएनए भी कहते हैं, जो तुम्हारा एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल जेनेटिक मटेरियल होता है, ठीक है। अरे यार क्या हो गया, जिसको हम एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल जेनेटिक मटेरियल कहते हैं, which gives unique phenotypic characters to such bacteria. It gives unique characters, जैसा एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस हम लोग पढ़े थे ना, antibiotic resistant gene P V R three two two पे प्रेजेंट होता था, एम्पिसिलिन रेसिस्टेंट जीन और टेट्रासाइक्लिन रेसिस्टेंट जीन, है ना। तो ये, ये जो प्लाज्मिड डीएनए है ये कन्फर करता है इस एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस को। ये जो प्लाज्मिड डीएनए है ये कन्फर करता है इस एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस वाले चीज, ठीक है। प्लस अलग अलग जो भी इसमें एक्चुअली होता है, ये fertile male method, fertile female method, H F R वगैरह पहले हम लोग पढ़ते थे, अब आपको उतना डिटेल में इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक। तो ये बैक्टीरियल सेल के बारे में हो गया, ठीक है। अच्छा, अब इसकी बात करें अगर स्ट्रक्चर पे, स्ट्रक्चर पे बात करें तो तुम्हारा कि इसका जो आउटर रीजन है इसको हम कहते हैं ग्लाइकोकैलिक्स, ठीक है। इसके बाद आता है तुम्हारा सेल वॉल और इसके बाद आता है तुम्हारा सेल मेम्ब्रेन। इस तीन लेयर का होता है तुम्हारा क्या, ठीक है। ग्लाइकोकैलिक्स तुम्हारा लिपिड वाला होता है, तुम्हारा म्यूकोपॉलीसेकेराइड का बना होता है, ठीक है। सेल वॉल तुम्हारा जो है ये बना होगा पेप्टिडोग्लाइकन का, जिसके साथ नैम और नैग होता है, एन-एसिटाइल अमाइन और एन-एसिटाइल म्यूरमेरिक एसिड होता है, और सेल मेम्ब्रेन अगेन तुम्हारा लिपिड कंटेंट का बना हुआ रहता है, ठीक है। तो ये तुम्हारा सेल वॉल होता है, ग्लाइकोकैलिक्स, सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन, जो तुम्हारा आउटर स्ट्रक्चर बनाता है इसका, ठीक है। चलिए अब आगे आते हैं। अब क्या कह रहा है आगे कि डीएनए इज यूजुअली, ठीक है, यहां पे कुछ नहीं, nuclear membrane is found in eukaryotes only, prokaryotes में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट होता है, ठीक है। तो genetic material is encased in a region called nucleoids which are surrounded by special sets of protein called polyamines, ठीक। No organelle like the eukaryotes are found in prokaryotes except ribosome, सिर्फ राइबोसोम्स प्रेजेंट होता है प्रोकैरियोटिक सेल में, एंड प्रोकैरियोटिक सेल में सेवेंटी एस राइबोसोम होता है which helps in protein synthesis, right. Prokaryotes have something inclusion in form of cellular inclusion, इनके पास साइटोप्लाज्मिक इंक्लूजन होते हैं जिसको हम लोग अलग-अलग नाम देते हैं। साइनोफाइसिन ग्रैन्यूल्स हो गया, स्टार्च ग्रैन्यूल्स हो गया, और तुम्हारा इस तरह के ग्रैन्युलर्स या साइनो साइटोप्लाज्मिक इंक्लूजन्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक। अच्छा, अब क्या है, a specialised dedicated form of cell membrane, cell membrane से इनवैजिनेशन निकलता है, सेल मेम्ब्रेन से इनवैजिनेशन निकलता है जिसको हम लोग बोलते हैं mesosome. Invagination of cell membrane is called, या differentiated form of cell membrane is called mesosome, जिसका काम ध्यान से देखना, जिसका काम ध्यान से देखना, जिसका काम ध्यान से देखना क्या होता है कि they are essentially involving of the meso micro cell membrane. और इसका काम क्या होता है, कहाँ गया काम, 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 यहाँ पे कंफ्यूज करता है तुम्हारा, है ना। देखो, a specialised membranous structure is mesosome which is formed by, which is formed by extensions of plasma membrane into the cells, into the cells and These extensions, these extensions are in form of vesicles, tubules and lamellae. यहाँ पे देखना, यहाँ पे तुमको एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और गोल्जी कॉम्प्लेक्स से कॉम्प्लिकेट किया जाता है, ठीक है। These are vesicles and lamellae, ठीक है, you have to keep this mind. हाँ बेटा ठीक है, आई विल से, ठीक है, तो ये याद ध्यान रखना, ठीक है। तो vesicles, tubules and lamellae, this is very important, you have to keep this in mind, ठीक है। प्लाज्मा ये तुम्हारा मीजोसोम का ये, ठीक है, ये तुम्हारा वेसाइकल्स, ट्यूब्यूल्स एंड लैमेले, इस पे क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। The cell, they help the cell wall, they help in क्या, सेल वॉल फॉर्मेशन। अब देखो यहाँ पे तीन चार लाइन दिया हुआ है, cell wall formation, DNA replication, ठीक है, और डिस्ट्रीब्यूशन टू डॉटर सेल्स। यहाँ पे रेस्पिरेशन बहुत कम दिया है, ठीक है, यहाँ पे तुम्हारा रेस्पिरेशन बहुत कम दिया है। रेस्पिरेशन का काम होता है वो सेप्टल करता है, they also helps in respiration और सिक्रीशन प्रोसेस। ये तुम्हारा सेप्टल मीजोसोम कहते हैं, बट अगेन ये इंपॉर्टेंट नहीं है आपको इतना नहीं, ठीक है। And increase the surface area of plasma membrane for enzyme action, ठीक है। ये चीज आपको याद रखना है, ये चीज आपको याद रखना है, ठीक है, ये चीज आपको याद रखना है। क्या है भाई तुम्हारा पहला काम क्या होता है? पहला काम है सेल वॉल का फॉर्मेशन, ठीक है, डीएनए रेप्लिकेशन और distribution daughter nuclei, respiration and secretion. ये सारे काम प्लाज्मा में, ये मीजोसोम के होते हैं, लोग इसमें कंफ्यूज कर जाते हैं, ठीक है। तो बायोजेनेसिस ऑफ सेल वॉल, तुम्हारा रेप्लिकेशन, ये सब कुछ, सब कुछ काम इसका आ जाता है, ठीक है। इसको याद रखना आपको, जो मैंने अंडरलाइन किया उसको ध्यान रखना। DNA replication plays also major role in इसमें, ठीक है। अब आते हैं सेल वॉल और सेल एनवेलप हमने पढ़ लिया। क्या है भाई? Most prokaryotic cells particularly bacterial chemically complex cell envelope. Cell envelope का पार्ट क्या क्या आ गया भाई? तो तुम्हारा जो आउटर रीजन है थिक है तो वो कैप्सूल हो गया, थिन है तो वो स्लाइम लेयर हो गया, ठीक है। तो the cell envelope consist of a tightly bound layer structure, outermost glycocalyx हमने बात किया था, followed by cell wall and बाद में मेम्ब्रेन। अगर ये थिक है तो कैप्सूल बनाया और थिन है तो स्लाइम लेयर बनाएगा। तो अगर ये थिक है तो कैप्सूल बनाएगा और थिन है तो स्लाइम लेयर बनाएगा। थिक है तो कैप्सूल बनाएगा, थिन एंड म्यूसिलेजिनस है तो ये बनाएगा स्लाइम लेयर, ठीक है। Although each layer of the cell envelope performs distinct function, ठीक है, अलग-अलग इसका काम है, but they together form a single protective unit. तो इसमें जो ग्लाइकोकैलिक्स है उसका काम होता है it prevents the bacterial cell from desiccation, सूखने से बचाता है तुम्हारा ग्लाइकोकैलिक्स है तुम्हारे बैक्टीरियल सेल को, ठीक है। अच्छा, they can divide into two groups, हमने देख लिया था gram stain positive, gram positive and gram negative bacteria, ये हमने ग्राम स्टेनिंग पढ़ लिया, ठीक है।
ग्लाइकोकैलिक्स बता दिए, अगर थिक है तो it could be a loose sheath called slime, और अगर थिक है तो कैप्सूल। बात कर लिया, थिक है तो कैप्सूल है और लूज है तो स्लाइम लेयर, ठीक है। तुम्हारा सेल वॉल का काम होता है it prevents the cell from collapsing और बर्स्टिंग, जो नॉर्मल सेल का भी वॉल का भी काम होता है। सेल मेम्ब्रेन जो है तुम्हारा ये सेलेक्टिवली परमिएबल है, ठीक है, and interact with the outside world. The membrane is similar to that of the structure of eukaryotes, मतलब लिपिड लेयर का बनाया हुआ है। ये भी मैंने आपको बता दिया, ये भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। हाँ जी, चलिए आगे बढ़ता, आगे बढ़ता। अच्छा, इसी में मीजोसोम में मेम्ब्रेनस एक्सटेंशन होते हैं, सेम लाइन यूज हुआ है एम्स के क्वेश्चन में। मीजोसोम में मेम्ब्रेनस एक्सटेंशन होते हैं, it is not granular in nature, इस पे क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। In some prokaryotes like cyanobacteria there are other membranous extension into the cytoplasm, और इसको हम क्रोमैटोफोर्स कहते हैं। याद रख लो, इसको लिख लो, इट इज नॉट ग्रैन्युलर। यहाँ पे क्वेश्चन आया था, मैं खुद कंफ्यूज हो गया था यार उस पर, ठीक है। It is a membranous extension and it is not granular, इसमें ब्रैकेट में लिख लो, it is not granular and it helps in photosynthesis. ये चीज इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्वेश्चन बन जाएगा आपसे, ठीक है। It is not granular, confuse मत करना लैंग्वेज में, ठीक है। बैक्टीरियल सेल मोटाइल भी हो सकता है, नॉन मोटाइल भी हो सकता है। अच्छा, कैसे कैसे मोटाइल होगा, कैसे कैसे नॉन मोटाइल होगा? तो bacterial cell can be motile और नॉन मोटाइल। अगर मोटाइल है तो they have filamentous extension from the cell wall called flagella. याद रखिएगा, यहां पे सेल वॉल से फिलामेंटस एक्सटेंशन निकलता है। अगर हम बाद में एनिमल सेल्स की बात करेंगे तो वहां पे सेल मेम्ब्रेन से फिलामेंटस एक्सटेंशन निकलता है, मतलब flagella is covered by a cell membrane, हम देखेंगे, और centriole is not covered by cell membrane, पे भी कंफ्यूजन होता है बच्चों को, ठीक। अच्छा, तो इसको हम फ्लैजेला कहते हैं। फ्लैजेला बना होता है, इसके पास तीन रीजन होता है, filament, hook and basal body, and a prokaryotic flagella is very different from that of an eukaryotic flagella. A prokaryotic flagella is very different from that of an eukaryotic flagella. Prokaryote पे होता है और यूकैरियोट पे चार रिंग होता है, ठीक है। अब देखो, अब देखो क्या है, रिंग विंग वैसे तुम लोगों को इतना कंफ्यूजन है, पढ़ना नहीं है, ठीक। इसका जो प्रोटीन है ये बना है फ्लैजेलिन प्रोटीन का, ये जो प्रोटीन है ये बना है फ्लैजेलिन प्रोटीन, प्रोकैरियोटिक है ये तुम्हारा फ्लैजेलिन प्रोटीन का बना होता है, यूकैरियोटिक ट्यूबुलिन प्रोटीन का बना होता है, ठीक है।
अच्छा, और क्या है भाई, और क्या क्या है इसमें? बिसाइड्स फ्लैजेला पिलाई है। पिलाई तुम्हारा क्या करता है? पिलाई तुम्हारा इसका काम करता है, पिलाई तुम्हारा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हेल्प करता है तुम्हारा इसमें, ठीक है। एंड फिम्ब्रे, फिम्ब्रे क्या करता है? फिम्ब्रे तुम्हारा हेल्प करता है किसी चीज पे अटैच करने के लिए। तो they do not play a role in motility, इस पे भी क्वेश्चन आया था। Both pili and fimbriae do not play a role in motility, इस पे क्वेश्चन आया हुआ था, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। They do not play a role in, uh, ये, ठीक है। पिलाई तुम्हारा जो प्रोटीन का बना होता है उसको हम पाइलिन प्रोटीन कहते हैं, and these are elong tubular structure made up of special protein, जिसको हम पाइलिन प्रोटीन कहते हैं, ठीक है। फिम्ब्रे ब्रिशल लाइक स्ट्रक्चर्स होता है, गोनोरिया में फिम्ब्रे होता है हमारे यूरिनरी ट्रैक्ट के साथ चिपक जाता है, इसलिए सुसु होता है जब तुम यूरिनेट करते हो तो पेनफुल मिक्चुरेशन होता है इन केस ऑफ गोनोरिया। तो fibre sprouting out of the cells in some bacteria, in some bacteria known to help to attach to certain structures. तो ये बॉडी पे भी अटैच हो जाता है by the help of fimbriae, ठीक। अच्छा, प्रोटीन का बना है वो कौन सा प्रोटीन है? That is made up of pilin protein. यहां पे इसको लिख लो, this is made up of pilin protein, ठीक है। याद रखिएगा they do not play a role in motility, this is very important, they do not play a role in motility. Again this is a question. तो मैंने आपको चार पांच क्वेश्चन यहां से बता दिए जो आ सकते हैं, ठीक है। बेटा pili, fimbriae plays a role in attachment ना, फिम्ब्रे हेल्प करता है अटैचमेंट के लिए बाबू, पिलाई नहीं करता आपके अटैचमेंट के लिए। Fimbriae does play a role in to surface, it does play a role in adhering to surface, it does, it does, it does, ठीक है। बाबू सबको समझ में आया हाँ या नहीं? हम्म, ठीक है, चल आगे बढ़ते हैं। तो ये तुम्हारा देखो प्रोकैरियोटिक फ्लैजेला और ये तुम्हारा यूकैरियोटिक फ्लैजेला है। इसका स्पिन का देखो, स्पिन का डायमीटर इसका बड़ा है, इसका स्पिन का देख रहे हो डायमीटर, ये जो इसका फिलामेंट होता है वो ऐसे मुड़ा हुआ है, ये देखो ये ऐसे ऐसे मुड़ा हुआ है, तो ये तुम्हारा ऐसे फिलामेंट का होता है और ये फ्लैजेलिन प्रोटीन का बना होता है जो इसको इस तरह से स्पिन करता है। इसका माइक्रोट्यूबुलर अरेंजमेंट होता है तो ये इसका इस तरह से स्पिन करता है, ठीक है, 360 डिग्री का स्पिनिंग होता है। तो इसका जो ये डायमीटर होता है वो फिलामेंट के मूवमेंट का वो कम होता है, ऐसे ऐसे, मतलब जैसे अगर मान लो प्रोकैरियोटिक ऐसे है तो यूकैरियोटिक ऐसे ऐसे है, प्रोकैरियोटिक ऐसे ऐसे है तो यूकैरियोटिक ऐसे ऐसे है, ठीक है, मूवमेंट। ये तुम्हारा डिफरेंस होता है between prokaryotic and eukaryotic flagella, ठीक है। हाँ जी, चलिए अब आते हैं राइबोसोम्स। तो राइबोसोम्स की बात करें, एनसीईआरटी माता के अकॉर्डिंग राइबोसोम्स क्या है। अब देखो यहाँ पे थोड़ा एनसीईआरटी गड़बड़ कर दिया है, ठीक है, एनसीईआरटी थोड़ा अकलमंदी वाला काम नहीं किया है, बताते हैं क्या किया एनसीईआरटी गड़बड़, बट अगेन आपको लिखना वही होगा जो एनसीईआरटी कहती है, ठीक है, कुछ कर नहीं सकते हैं। तो एनसीईआरटी क्या गड़बड़ किया देखते हैं। In prokaryotes ribosomes are associated with plasma membrane या, या फिर, या फिर साइटोप्लाज्म में फ्रीली हो सकता है, ठीक है, बट मेजरली लिखा है एनसीईआरटी कि they are associated with the plasma membrane, ठीक है। तो प्रोकैरियोट में प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ एसोसिएटेड है, यूकैरियोट में या तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ एसोसिएटेड है या तो साइटोप्लाज्म में present. They are about 15 nanometre by 20 nanometre and is made up of two subunits 50S and 30S, which is present together in form of a 70S ribosome, ठीक है। S का स्टैंड क्या करता है यहाँ पे बता देते हैं। S यहाँ पे स्वेडबर्ग यूनिट स्टैंड करता है। 1S is equal to ten to the power minus second, लिख लीजिए। S stands for sedimentation coefficient. S is equal to sedimentation, या इसको हम कहते हैं Svedberg unit, and 1S is equal to ten to the power minus thirteen second. 1S is equal to ten to the power minus thirteen second, ठीक है। अच्छा, राइबोसोम जो मेरे हैं they are the site for protosynthesis, protein synthesis. तो ribosomes are site for protein synthesis. Several ribosome can attach to a single mRNA. Several ribosomes can attach to a single mRNA to form a chain like structure called polysome या पॉलीराइबोसोम। अगर बहुत सारा राइबोसोम एक सिंगल एमआरएनए के साथ अटैच्ड है तो उसको हम पॉलीसोम या पॉलीराइबोसोम कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे अगला आते हैं, आगे आते हैं। तो क्या है, तो the ribosome of a polysome, ribosome of a polysome translates mRNA into protein, ठीक है। तो पॉलीसोम का मेजर काम, पॉलीसोम का मेजर काम प्रोटीन सिंथेसिस कराना। Ribosome is attached to the, ribosome is attached to the, to the plasma membrane, ठीक है। चलिए इसके साथ इसके अंदर आते हैं इंक्लूजन बॉडी, जिसको हम साइटोप्लाज्मिक इंक्लूजन भी, जैसे reserve food material in form of inclusion body पे होता है, जैसे फॉस्फेट ग्रैन्यूल्स, ठीक है, Cyanophycin granules, phosphate granule obviously volutin या फॉस्फेट ग्रैन्यूल कहते हैं। साइनोफाइसिन ग्रैन्यूल आपका हो गया ये, और ग्लाइकोजन ग्रैन्यूल्स हो गया आपका जो स्टार्च स्टोर करेगा, ठीक है। Gas vacuoles are found in and purple green bacteria, मैंने आपको लिखवा दिया था। गैस वैक्यूल्स तुम्हारा इसमें प्रेजेंट होते हैं and these are vesicular in nature, ठीक है। प्रॉपर मेम्ब्रेन इनके पास नहीं होता। तुम लोग ये बोल सकते हो ना कि सर मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस, तो आपने बोला मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट नहीं होते, तो प्रॉपर मेम्ब्रेन यहाँ पे नहीं प्रेजेंट होता। ये तुम्हारा साइनोफाइसिन, ये तुम्हारा छोटे छोटे मतलब वेसिकुलर स्ट्रक्चर के फॉर्म में गैस होते हैं जो इसको बॉयंसी देते हैं, ठीक। तो ये हो गया तुम्हारा प्रोकैरियोटिक सेल खत्म। कोई दिक्कत है प्रोकैरियोटिक सेल में तो पूछिए, कोई भी दिक्कत है प्रोकैरियोटिक सेल में तो पूछिए। ज़्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं आएगा। मैंने सारे क्वेश्चन देख लिए, पिछले पंद्रह साल के क्वेश्चन असेस करके देख लिए, तो इससे ज़्यादा कुछ आपके एग्जाम में नहीं आएगा। कोई दिक्कत है तो पूछिए। बेटा रिफ्रेश करो, वीडियो ठीक आ जाएगा, रुक के नहीं आएगा। बेटा वीडियो सबका फंस रहा है क्या? फिम्ब्रे क्या करता है बेटा? Fimbriae helps in attachment to surface, किसी सरफेस पर अटैचमेंट के लिए फिम्ब्रे हेल्प करता है। वीडियो सबका फंस रहा है क्या, एक बार बताना बच्चों। नहीं है ना, चलो यार आज शुक्र मनाओ आज कुछ पंगा ना हो रहा, फिर हो गया तो फिर दिक्कत हो जाएगा। हाँ कोई दिक्कत यहां तक तो बताइए, कोई दिक्कत यहां तक बच्चों? फिर सेल करते हैं। हाँ जी चलिए चलिए देखो एक क्वेश्चन प्रोकैरियोटिक सेल से पक्का है जो मैंने आपको बता दिया, उसमें से ही आएगा, उससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा। तो एकदम निश्चिंत होकर पढ़ना, ये कहानी मत पढ़ना रॉड शिफ्ट ऐसा होता था, ये ऐसा होता था, इतना प्रेम कथा नहीं पढ़ना हम लोगों को। चलिए चलो बेटा मैनेज कर लो, कुछ टेक्निकल इशू है लेना बेटर है एज कंपेयर टू रुके ना रुके, है ना। चलो अब थोड़ा बहुत मैनेज कर लो, ठीक है। यूकैरियोटिक सेल पे बात करते हैं। अच्छा चलो, तो यूकैरियोटिक सेल कहाँ कहाँ प्रेजेंट है भाई, चलिए आ जाइए, एनसीईआरटी माता का जय बोलते हैं। तो eukaryotic cell includes all, eukaryotic cells include all protista, plants, animals and fungi, सब तुम्हारा यूकैरियोटिक सेल में आ जाएगा। There is an extensive compartmentalization of cytoplasm, ठीक है, और मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के चारों ओर न्यूक्लियर इन्वेलप भी है या न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी है, ठीक है। जेनेटिक मटेरियल जो है it is organised into, into the genetic material is properly organised into chromosomes, ठीक है।
All eukaryotic cells are not identical, अलग अलग होते हैं, प्लांट सेल अलग होता है, एनिमल सेल अलग होता है। प्लांट सेल के पास तुम्हारा सेल वॉल है, प्लास्टिड है और लार्ज सेंट्रल वैक्यूल होता है which is absent in animal cells. Animal cell के पास अपना सेंट्रियोल होता है, absent in almost all plant cells, ठीक है। तो प्लांट सेल के पास क्या क्या हो गया एक्स्ट्रा, सेल वॉल, प्लास्टिड्स और वैक्यूल, बड़ा वैक्यूल। एनिमल सेल के पास वैक्यूल्स होते हैं, एडिपोज टिश्यू में, एडिपोज सेल्स में वैक्यूल होते हैं, एडिपोसाइट्स में, बट छोटे वैक्यूल्स होते हैं। प्लांट सेल के पास लगभग 80 टू 90% जो है वो वैक्यूल का ही कवर्ड होता है, ठीक है। तो ये प्लांट सेल का डायग्राम है, एनसीईआरटी में हो सकता है लेबलिंग के लिए क्वेश्चन आ जाए तो आ जाए, ठीक है। और ये मेरा एनिमल सेल का डायग्राम है, अगेन ये एनसीईआरटी में के लिए क्वेश्चन में पूछ सकते हैं, ठीक है। सेल मेम्ब्रेन की बात तो सेल मेम्ब्रेन लगभग बहुत दिन तक पढ़ा नहीं गया। सबसे पहले लिख लो कुछ कुछ सेल मेम्ब्रेन का जो नाम है। सेल मेम्ब्रेन का तुम्हारा पहला यूनिट मॉडल दिया था तुम्हारा रॉबर्टसन, यूनिट मॉडल तुम्हारा जो है सेल मेम्ब्रेन का, it was given by Robertson, ठीक है। फिर उसके बाद एक तो था नगेली एंड क्रैमर, तो उधर हो गया। डेवसन एंड डेनियली का मॉडल था सैंडविच या बाइलैम, डेवसन है ना। फिर सैंडविच मॉडल था, नाम से भी याद रख लो ताकि तुम्हारा इसमें दिक्कत ना हो, ठीक है। सैंडविच मॉडल हो गया तुम्हारा, ये तुम्हारा डेवसन एंड डेनियली है। Nageli and Kramer had something to do with cell membrane only. किसी को पता है कमेंट में नगेली और क्रैमर क्या किया था? शायद सेल मेम्ब्रेन टर्म दिया था या कुछ ऐसा टर्म काम किया था, नगेली एंड क्रैमर का ही कुछ काम था, ठीक है। और जो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल है, जिसको अभी हम लोग एक्सेप्टेड मॉडल है, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल, इसको हम कहते हैं, इसको हम कहते हैं, ये था 1972 में, 72 में कोल्सन एंड सिंगर, है ना। तो सिर्फ तुमको नाम जाना, पढ़ना हम लोगों से फ्लूइड मोज़ेक मॉडल है। सिंगर। कोई कमेंट करके बताना नेगेली और क्रैमर क्या किया था बाबू, किसी को पता है? बेटा दीपांशु, neet का कोई डेट पोस्टपोन नहीं हुआ, क्यों इन सब चक्कर में पड़ता है? यूट्यूब कम देखा करो, सुखी रहोगे, ठीक है। काम धाम रहता नहीं है, कुछ भी बना देते, यूट्यूब कम देखा करो, है ना। सेल मेम्ब्रेन टर्म ही दिया था ना, वही मुझे भी याद आ रहा है, सेल मेम्ब्रेन टर्म ही दिया था। चलो अगला, तो देखो, तो देखो क्या होता है, ठीक है। तो the detail structure of membrane was studied by the help of electron microscope, हमने बताया था नॉल और लुस्का, तुम्हारा ये बता दिया था, ठीक है। और हमने स्ट्रक्चर देखा, तो अगर हम आरबीसी का स्ट्रक्चर देखते हैं, अगर हम टिपिकल आरबीसी का स्ट्रक्चर देखते हैं तो 55% प्रोटीन और 40% होता पड़ा है, 55% प्रोटीन और 40% लिपिड होता है, ठीक है। इस पे क्वेश्चन आया हुआ है, 55% प्रोटीन।
और 40% लिपिड। अगर हम माइलिनेटेड नर्व फाइबर की बात करेंगे तो लगभग 20% प्रोटीन हो जाता है और 80% लिपिड हो जाता है, ठीक है। माइलिनेटेड बेटा NEET will not be postponed, I am telling you NEET will not be postponed. CBSE will arrange some alternative. NTA का एग्जाम बहुत बड़ा है as compare to NEET, please मत ये सब अफवाह फैलाओ, क्यों बच्चे परेशान हो जाएँगे, ठीक है। NEET will not be postponed, I am saying you again, period, ठीक है, don't worry about that. एक छोटे से रीजन के लिए पूरा एनटीए एग्जाम अलग नहीं करेगा, अपना एग्जाम का डेट बदल देगा, neet का डेट नहीं बदलने वाला। अच्छा कोई नहीं, चलो ठीक है, जो भी हो, ठीक है। प्लस ये सब अफवाह मत फैलाओ, बहुत बच्चे बहुत सीरियस बच्चे, टाइम वेस्ट होता है, एक दिन आगे हो जाएगा एक दिन पीछे हो जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। Please please I am requesting you. चलिए अगर, ठीक है, तो these studied show that the cell membrane consist of, cell consist of, cell membrane क्या चीज के लिए, तो cell membrane is mainly composed of lipids and proteins, ठीक है। The major lipids are phospholipids that are arrange in form of a bilayer, तो लिपिड बाईलेयर के फॉर्म में होता है। कैसा होता है हम अभी बना लेते हैं, ठीक है। तो क्या हो गया, जो स्ट्रक्चर है वो लगभग कुछ ऐसा होगा, कुछ ऐसा होगा, made up of a lipid bilayer structure, ठीक है। मतलब दोनों साइड लिपिड हो गया, यहाँ पे ये एक लिपिड हो गया और यहाँ पे भी पीछे की तरफ भी तुम्हारा एक, ध्यान से सुनना बाबू, इस पे आता है, ठीक है। और इसमें कुछ प्रोटीन मॉलिक्यूल्स एम्बेडेड होंगे, इसमें कुछ प्रोटीन मॉलिक्यूल्स एम्बेडेड होंगे, हम कहते हैं पेरिफेरल प्रोटीन, को हम कहते हैं पेरिफेरल प्रोटीन। कुछ मॉलिक्यूल्स डीपली एम्बेडेड होते हैं, इसको हम कहते हैं इंटीग्रल प्रोटीन। कुछ मॉलिक्यूल्स और डीपली एम्बेडेड होते हैं तो कहते हैं इंटीग्रल प्रोटीन। तो ये वाला हो गया मेरा इंटीग्रल प्रोटीन। और इसके साथ स्पेसिफिक टाइप ऑफ प्रोटीन होते हैं जो एक दूसरे मेम्ब्रेन क्रॉस क्रॉस कर जाते हैं, इन प्रोटीन्स को हम कहते हैं चैनल प्रोटीन। प्रोटीन्स को हम कहते हैं इन हम कहते हैं चैनल प्रोटीन, ठीक है। ये हो गया मेरा पेरिफेरल प्रोटीन, ये हो गया इंटीग्रल प्रोटीन, ठीक है। इंटीग्रल प्रोटीन का ही टाइप होता है। पेरिफेरल तुम्हारा एक्सट्रिंसिक भी होगा, बाहर की तरफ हो रहा है तो ये एक्सट्रिंसिक प्रोटीन भी होगा जो इजीली वॉश ऑफ हो सकता है, ठीक है। इंटीग्रल प्रोटीन या इंटीग्रल प्रोटीन का ये प्रोटीन होता है, इसको हम कहते हैं protein that helps in transport of substances. जो ये हेड है ये पोलर या इसको हम हाइड्रोफिलिक हेड भी कहते हैं, और इसका जो टेल है इसको हम नॉन पोलर या इसको हम हाइड्रो अरे फोबिक टेल भी कहते हैं, ठीक है। Polar head, non polar tail या हाइड्रोफोबिक टेल भी कहते हैं, ठीक है। तो ये तुम्हारा स्ट्रक्चर हो गया। हाँ जी सारंग पहचान लिया बाबू। हाइड्रोफिलिक एफिनिटी टुवर्ड्स वाटर, मेरा एक स्टूडेंट था ना, उसने लिख दिया था water lover hydrophilic, hater hydrophobic, ठीक है। तो तुम लोग भी लिख सकते हो वाटर लवर हाइड्रोफिलिक है और वाटर हेटर तुम्हारा हाइड्रोफोबिक है, ठीक है। तो चलो, तो the lipids are arranged within the membrane with the polar head toward the outer side, है ना। पोलर हेड मतलब हाइड्रोफिलिक, ठीक है, and hydrophobic tails, hydrophobic tails towards the inner part, towards the inner part, ठीक है। This ensures that non polar tail of saturated hydrocarbon is protected from aqueous environment, ठीक है। मतलब ये हाइड्रोफोबिक है तुम्हारा, non polar tail hydrophobic. In addition phospholipid membrane has cholesterol, याद रखिएगा कोलेस्ट्रॉल क्या करता है, कोलेस्ट्रॉल मेम्ब्रेन स्टेबिलिटी देता है, कोलेस्ट्रॉल तुम्हारा मेम्ब्रेन स्टेबिलिटी देता है। प्रोकैरियोट्स में इसी तरह का एक स्ट्रक्चर होता है, इसको हम लोग हैपोनॉइड्स भी कहते हैं, ठीक है। तो मेम्ब्रेन स्टेबिलिटी देता है, और प्रोकैरियोट्स में ऐसा ही स्ट्रक्चर होता है, प्रोकैरियोट्स में जो स्ट्रक्चर होता है जो मेम्ब्रेन स्टेबिलिटी देता है उसको हम हैपोनॉइड्स कहते हैं। इस पे मत आना भाई, ठीक है। अगेन यहाँ पे मेरा स्पेलिंग का जो है ना डेटाबेस उड़ गया है, ठीक है। तो ये हैपेनॉइड्स होता है, ठीक है, ये प्रोकैरियोट्स में। चलिए आगे बात करते हैं। हाँ क्या है, तो तीन क्या क्या हो गया सेल मेम्ब्रेन में तुम्हारा, पोजेस प्रोटीन एंड कार्बोहाइड्रेट भी प्रेजेंट होता है। Ratio of protein and lipid बता दिए थे। अगर आरबीसी की बात करें, तो सॉरी, आरबीसी में 52% प्रोटीन हो गया एंड 40% लिपिड हो गया, बाकी तुम्हारे और भी कार्बोहाइड्रेट्स हो गया वगैरह वगैरह हो गया, ठीक है। डिपेंडिंग ऑन एक्सट्रैक्शन, इंटीग्रल है जो मुश्किल से एक्सट्रैक्ट होगा, एक पेरिफेरल है जो सरफेस पे होता है, ठीक है। इंटीग्रल और पेरिफेरल प्रोटीन की हमने बात कर ली, ठीक है। इसका लेबलिंग देख लो, ये फॉस्फोलिपिड बाइलेयर है, ये हाइड्रोफिलिक हेड है, ये हाइड्रोफोबिक टेल हो गया, ठीक है। पेरिफेरल प्रोटीन हो गया, ये जो पार्ट जो सब निकला हुआ ये शुगर है, कार्बोहाइड्रेट हो गया, और नीचे की तरफ यहाँ पे जो है मेम्ब्रेन स्टेबिलिटी जो प्रोवाइड कर रहा है वो कोलेस्ट्रॉल होता है। दो लाइन लिख लो जो बहुत इंपॉर्टेंट है, quasi fluid nature of lipid होता है, याद रखो, लिखो लिखो, क्वासी फ्लूइड नेचर ऑफ होता है। जो जो क्वेश्चन आ रहा है ना सब कुछ मैं आपको बता रहा हूँ, सारे क्वेश्चन आपसे बनेंगे। Quasi fluid nature of lipid होता है, ठीक है। मतलब अगर हम बात करें तो क्या होता है कि lipid can flip flop, lipid can flip flop but proteins can't, ठीक है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट ये लिख लो कि proteins shows lateral movement in the lipid bilayer, ठीक है। Protein can only show lateral movement in the lipid bilayer. दूसरा पॉइंट लिख लो, proteins can only show lateral movement in the lipid bilayer. तो proteins can only show lateral movement in the lipid bilayer, ठीक है। तो ये तुम्हारा आ गया fluid nature of protein and lipid, ठीक है, quasi fluid nature of lipid. हाँ जी, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब अगर हम बात करें कि an improved model of structure of cell membrane was proposed by Singer and Nicolson in 1972, which is accepted as fluid mosaic model, ठीक है। According to this model, the quasi fluid nature, बताए थे quasi fluid nature in lateral movement of proteins within the overall bilayer, bilayer में तुम्हारा lateral movement of protein होता है, ठीक है। Again, the fluid nature of membrane is important for point to point view of functions like cell growth, formation of intercellular junction जो हम पढ़ते थे, secretion, endocytosis and cell division, ये सारे काम के लिए तुम्हारा फ्लूइड नेचर जरूरी होता है, ठीक है।
हाँ जी, नहीं बेटा, जो नहीं है उसको नहीं करना, जो नहीं है एनसीईआरटी में नहीं करना, जब मुझे अच्छे से याद नहीं है तो नहीं करना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। Now one of the most important function of plasma membrane क्या क्या भाई? पहला फंक्शन है प्लाज्मा मेम्ब्रेन का तुम्हारा ट्रांसपोर्ट। तो कैसा कैसा ट्रांसपोर्ट होता है भाई? एक्टिव ट्रांसपोर्ट, प्राइमरी ट्रांस, तुम्हारा पैसिव ट्रांसपोर्ट। तो पैसिव ट्रांसपोर्ट जहां पे एक्सपेंडिचर ऑफ एनर्जी नहीं हो रहा वो पैसिव ट्रांसपोर्ट होगा, जहां पे एक्सपेंडिचर ऑफ एनर्जी हो रहा है वो एक्टिव ट्रांसपोर्ट होगा। तो लिखो भाई, ये पैसिव ट्रांसपोर्ट हो गया। पैसिव ट्रांसपोर्ट मतलब हायर टू लोअर कंसंट्रेशन, ये ट्रांसपोर्ट इन प्लांट में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। सिंपल डिफ्यूजन, ठीक है, अलॉन्ग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, अगर पानी का निकल रहा है तो वाटर हो गया, ठीक है। अगर मूवमेंट ऑफ वाटर हो रहा है तो ऑस्मोसिस हो गया, ठीक है। As the polar molecules can not pass, polar molecules lipid bilayer से पास नहीं कर सकता, तो उनके लिए कैरियर प्रोटीन रिक्वायर्ड होता है, जो दो तरह का होगा। अगर अलॉन्ग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट हो गया तो फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट हो गया, और अगर अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट हो गया तो एक्टिव ट्रांसपोर्ट हो गया। तो जहां पे एटीपी रिक्वायर्ड है वो हो जाएगा एक्टिव ट्रांसपोर्ट, ठीक है। हमारा इंसान में होता है, न्यूरल टिश्यू में सोडियम पोटेशियम पंप होता है, प्लांट्स में होता है हाइड्रोजन पोटेशियम पंप, और कैल्शियम पंप भी इंसान में होता है, ठीक है। तो ये तीन तरह के पंप्स होंगे जहां पे एक्टिव ट्रांसपोर्ट होगा, ठीक है। पैसिव ट्रांसपोर्ट में तुम्हारा आ गया सिंपल डिफ्यूजन, ऑस्मोसिस और फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, ठीक है। ये तीन तरह का ट्रांसपोर्ट। अब आते हैं सेल वॉल। सेल वॉल मेरा बना होता है सेल्यूलोज का, मेजरली सेल्यूलोज का बना होता है। अब सेल वॉल का अगर हम देखें तो कुछ ऐसा होगा, ध्यान से पहले स्ट्रक्चर देख लो, फिर आप डिटेल में पढ़ लीजिएगा, हम एनसीईआरटी से पढ़ा देंगे। ये मान लो है तो ये आउटर लेयर है, इसको हम प्राइमरी सेल वॉल कहते हैं। ये अंदर वाला लेयर है, इसको हम सेकेंडरी सेल वॉल कहते हैं, और ये उसके सबसे अंदर वाला लेयर है, इसको हम टर्शियरी सेल वॉल कहते हैं। Primary cell wall, secondary cell wall और टर्शियरी सेल वॉल, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे तुम्हारा, यहाँ पे तुम्हारा साइटोप्लाज्मिक ब्रिज है, यहाँ पे तुम्हारा साइटोप्लाज्मिक ब्रिज है, इसको हम प्लाज्मोडेस्माटा कहते हैं, ठीक है। इन दोनों के बीच में जो रीजन है, जो बाइंडिंग मटेरियल है, जो कैल्शियम पेक्टेट का बना होता है, उसको हम कहते हैं मिडिल लैमेला। इन दोनों के बीच में जो बाइंडिंग मटेरियल है इसको हम कहते हैं मिडिल लैमेला, ठीक है। ये मेरा हो गया प्लाज्मोडेस्माटा, ये मेरा हो गया tertiary cell. Now this tertiary cell wall, it is only present in the tracheid gymnosperm, it is only in the ऑफ जिम्नोस्पर्म्स, ठीक है। सेकेंडरी सेल वॉल जो है मेरा, सेकेंडरी सेल वॉल जो है ये तुम्हारा जनरली परमानेंट टिश्यूज में मिलता है, जैसे तुम्हारा मीजोफिल सेल्स हो गया या उस तरह के सेल्स हो गए, ठीक है। तो ये सेकेंडरी सेल वॉल जो है ये मेरे परमानेंट टिश्यू में मिलेगा and it is formed by apposition. दो चीज याद रखो, एक एक्रीशन होता है, एपोजिशन होता है, या एक इंटुससेप्शन होता है, ठीक है। तो ये, ये फॉर्म करता है, ये फॉर्म करता है एपोजिशन से, मतलब फॉर्मेशन ऑफ न्यू लेयर, नए लेयर से तुम्हारा ये एपोजिशन बनता है। और अगर बाहर की लेयर पे है तो ये प्राइमरी सेल वॉल जो है, प्राइमरी सेल वॉल जो है ये फॉर्म होता है इंटुससेप्शन से, मतलब, मतलब कि प्रीवियस लेयर पे अगर हम कोई डाल दिए, जैसे सपोज मान लो एक लेयर है, इस लेयर को अगर हम प्रॉपरली भर दिए तो इसको हम इंटुससेप्शन कहेंगे, ठीक है। अब इस लेयर पे, इस लेयर पे एक नया लेयर आ गया तो इसको हम कहते हैं। इस लेयर पे अगर एक नया लेयर आ गया तो इसको हम एपोजिशन कहते हैं। अंदर वाला लेयर है इसको हम कहते हैं मिडिल लैमेला, जो दो सेल को जोड़ के रखेगा, ठीक है, कैल्शियम और पेक्टेट का बना होता है, ठीक है। और इसके वाला लेयर है ये प्लाज्मोडेस्माटा है, ये कनेक्शन या ब्रिजेस टू साइटोप्लाज्म या bridges between bridge two cells, ठीक है। ये आ जाएगा ब्रिजेस टू एडजेसेंट सेल्स, ठीक है, टू एडजेसेंट, ठीक है, दो एडजेसेंट सेल को ये ब्रिज करता है। ये प्लाज्मोडेस्माटा हो गया, ये तुम्हारा लेयर हो गया, और ये आउटर बीच वाला और अंदर वाला लेयर, ठीक है। तो देखो भाई, देखिए क्या क्या है। तो अगर हम ध्यान तो क्या, as you may recall, a non living rigid structure called cell wall forms an outer covering for the plasma membrane of fungi. Plant का तुम्हारा सेलुलोज का बना है, फंगाई का सेल वॉल तुम्हारा काइटिन का बना हुआ है, ठीक है। Cell wall not only gives shape to the cell but also protect the from mechanical damage and infection, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। It also helps in cell to cell interaction, ठीक। सेल वॉल तुम्हारा किसका है, मैनोज ग्लैलेक्टोज है ना, तो सेलुलोज, गैलेक्टेंस और mannans and minerals like calcium carbonate, ये इंपॉर्टेंट है, इस पे क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। Other plant cell wall consist of cellulose, cellulose, pectins and protein, ठीक है। पहला सेल वॉल जो यंग सेल वॉल में होता है, this is every present in every cell wall, that is primary cell wall which is capable of growth. उसके अंदर, उसके अंदर सेकेंडरी सेल वॉल बनता है, मतलब secondary cell wall primary cell wall और सेल मेम्ब्रेन के बीच में बनेगा, प्राइमरी सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन के बीच में बनेगा। उसके नीचे वाला लेयर है that is middle lamella, that is a layer mainly of calcium pectate which holds the adjacent cell together. The cell wall and middle lamella be traversed by plasmodesmata which connects the cytoplasm of neighbouring cells, ठीक है। तो it connects the cytoplasm of neighbouring cells. कोई दिक्कत यहां तक बेटा? सेवन पी एम इतने दिन से आ रहे हैं लाइव, पता नहीं चल रहा अभी तक। हाँ जी, यहां तक कोई दिक्कत है तो बताइए, ठीक है। अब आते हैं मेम्ब्रेन सिस्टम। एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में क्या क्या आ गया भाई? एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में आ गया जिसका आपस में कोऑर्डिनेटेड होता है, their functions are coordinated, that's why they are called endomembrane system. जिसके अंदर आ गया मेरा endoplasmic reticulum, Golgi complex, lysosomes and vacuoles. Endoplasmic reticulum, Golgi complex, lysosomes and vacuoles. Since the function of mitochondria, chloroplast and peroxisomes are not in coordinated with the above, they are not considered as endomembrane system. ठीक है, तो मेरा Golgi complex, endoplasmic reticulum, lysosomes and vacuoles, ठीक है, लाइसोसोम्स एंड वैक्यूल्स तुम्हारा एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का पार्ट आता है। अगेन यहाँ पे एक क्वेश्चन तुम्हारा बन जाता है। चलो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, अच्छा देख लो, साइटोप्लाज्म टर्म स्ट्रासबर्गर दिया था, साइटोप्लाज्म दिया था, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। चलो अगला आते हैं, अगला आते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की अगर हम बात करें, अगर हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का दो रीजन है, एक लुमिनल होता है, एक एक्स्ट्रा लुमिनल होता है। अंदर वाले बीच में जो स्ट्रक्चर हम लुमिनल कहते हैं, अगर बाहर की तरफ है तो उसको एक्स्ट्रा लुमिनल कहते हैं, ठीक है। तो endoplasmic reticulum divides the space into two distinct compartment, inside endoplasmic reticulum और एक्स्ट्रा लुमिनल साइटोप्लाज्म का कंपार्टमेंट, ठीक है। दो तरह का राइबोसोम होता है, एक रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, एक स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है। अगर राइबोसोम्स प्रेजेंट है और प्रोटीन सिंथेसिस कर रहे हैं तो वो रफ रेटिकुलम है। अगर राइबोसोम्स प्रेजेंट नहीं है और प्रोटीन सिंथेसिस नहीं कर रहे हैं तो वो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होते हैं, ठीक है। राइबोसोम प्रेजेंट है तो rough endoplasmic reticulum, ribosome present नहीं है तो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो the endoplasmic reticulum bearing ribosomes on their surface is called rough endoplasmic reticulum, और जहां पे राइबोसोम नहीं है which is smooth in structure, तो that is called smooth endoplasmic reticulum, ठीक। अच्छा, राइबोसोम आर ई आर का फंक्शन क्या? आर ई आर का फंक्शन तुम्हारा पहला, पहला फंक्शन लिखो प्रोटीन सिंथेसिस। पहला है स्ट्रक्चरल फ्रेमवर्क, प्रोटीन सिंथेसिस।
ठीक है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन फॉर्मेशन में हेल्प करता है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मेम्ब्रेन फॉर्मेशन में हेल्प करता है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और बाकी प्रोटीन सिंथेसिस तो कर ही रहा है, ठीक है। तो ये तुम्हारा तो यही है कि they are extensive and continuous with outer nucleus membrane, ठीक है। स्मूथ, अच्छा it is mainly composed of cisternae and tubules, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। It is mainly composed of cisternae and tubules, ठीक है। स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की बात करें, अगर हम स्मूथ एंडोप्लाज्मिक बात करते हैं, smooth endoplasmic reticulum mainly compose of tubules and vesicles, ये ट्यूब्यूल्स एंड वेसाइकल्स का होता है, ठीक है। क्या करता है ये? सिंथेसिस करता है, ठीक है। अच्छा, और क्या है, अगर लिपिड का पूछ रहा है तो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, अगर ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन पूछ रहा है तो अगेन तुम्हारा गोल्जी आ जाएगा, ठीक है, ये पॉइंट याद रखना, ठीक है। और ये डिटॉक्सिफिकेशन ऑफ ड्रग में भी हेल्प करता है, ठीक है। स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो कैल्शियम आयन रिलीज करता है, ये भी स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का बात है। यहाँ पे रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में आता है निसल्स ग्रैन्यूल, याद है हम लोग निसल्स ग्रैन्यूल पढ़े थे, Nissl granules are also fragments of endoplasmic reticulum. तो निसल्स ग्रैन्यूल तुम्हारा जो होता है वो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का पार्ट हो जाता है, ठीक है। तो it is the site for synthesis of lipid और एसईआर में सिंथेसाइज होता है हार्मोन, हार्मोन भी तुम्हारा एसईआर में सिंथेसाइज होता है। यहाँ पे तुम्हारा रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में प्रोटीन सिंथेसिस होता है। तो ये हो गया एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अगला आते हैं गोल्जी बॉडीज या गोल्जी अपैरेटस। हाँ बेटा पी लेंगे, थक गया यार एक्चुअली, कोई नहीं। हाँ हाँ जी, लिपिड बाइलेयर सभी में होते हैं, किसमें? हाँ लिपिड बाइलेयर बाबू, लिपिड लेयर तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो सब में ही होगा ना, तो लिपिड बाइलेयर ही हो गया ना। थक गया यार। गोल्जी अपैरेटस बचा है, लाइसोसोम बचा है, माइटोकॉन्ड्रिया बचा है, प्लास्टिड बचा है, बहुत लंबा चैप्टर हो जाएगा ये तो।
यार इसको दो पार्ट में तोड़ लेते हैं ना, बहुत ज़्यादा हो जाएगा, दो पार्ट में तोड़ लेते हो। हाँ जी, पानी तो पी लेंगे, है ना। इसको दो पार्ट में तोड़ लेते हैं यार, गोल्जी को अपैरेटस करके तुम्हारा ये, क्योंकि बहुत लाइसोसोम्स करके इसको रोक देते हैं, वैक्यूल्स के बाद इसको अगले पार्ट में कर लेंगे, है ना, क्योंकि न्यूक्लियस में बहुत समझाना है अभी, तो गड़बड़ हो जाएगा। हाँ बेटा जी, ठीक है, चलो ठीक है, तो यही करते हैं आज, आज इसको यहीं तक रोक लेते हैं क्योंकि यार बहुत बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, है ना। तो गोल्जी अपैरेटस की बात करते हैं। गोल्जी अपैरेटस हमारे कैमिलो भाई साहब थे जिन्होंने दिया था, ठीक है। He observe densely stained circular structure near the nucleus, इसको हम गोल्जी अपैरेटस कहते हैं, ठीक है। तीन फ्लैट डिस्क शेप जिसको हम सिस्टर्ने कहेंगे, फिर उसके बाद जो मेरा 0.5 टू 1 माइक्रोमीटर है, फिर उसके बाद पैरेलल टू ईच अदर ये सिस्टर्ने था, ठीक है। सिस्टर्ने के साथ ट्यूब्यूल्स के साथ वेसाइकल है, ठीक है। तो सिस्टर्ने का दो पार्ट अगर हम बात करें तो पहला अगर सिस फेज हो गया, फेज यानी फॉर्मिंग फेज, ठीक है, और इसके बाद ऐसे यह ट्रांस फेज यानी मैच्योरिंग फेज। हमेशा याद रखना इस पर लेबलिंग आता है, ठीक है। तो याद रखना कि जो सिस फेज है वो फॉर्मिंग होगा, मतलब फॉर्मिंग वेसाइकल सिस फेज पे जोड़ेगा, ठीक है, और ट्रांस फेज वो मैच्योरिंग होगा और मैच्योरिंग वेसाइकल इस ट्रांस फेज पे आएगा। ये दोनों चीज आपको याद, इस दोनों को आप बिल्कुल ध्यान में रखेंगे। सिस फेज तुम्हारा फॉर्मिंग हो जाएगा, ट्रांस फेज तुम्हारा मैच्योरिंग वेसाइकल सिस फेज में आ जाएगा और मैच्योरिंग वेसाइकल तुम्हारा ट्रांस प्रेजेंट हो, ठीक है। ट्रांस फेज तुम्हारा क्या, कौन से लैंग्वेज यूज करते हो भाई तुम, पता नहीं चलता। हाँ चलो आओ, ठीक है। तो सिस फेज फॉर्मिंग हो गया, ट्रांस मैच्योर, तो हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। इससे ट्यूब्यूल निकले, ट्यूब्यूल से फिर वेसाइकल निकलता है, तो मतलब ये वाला तुम्हारा फॉर्मिंग वेसाइकल हो जाएगा और ये वाला तुम्हारा मैच्योरिंग वेसाइकल हो जाएगा। हमेशा याद रखना, इस पे लेबलिंग पे क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो क्या है, तो देखो, तो क्या कह रहा है एनसीईआरटी कि these are stacked cisternae, cisternae are present in Golgi complex, the Golgi complex cisternae are concentrically arranged near the nucleus with distinct cis और कन्वेक्स फेज, जिसको फॉर्मिंग फेज कहते हैं, एंड कनकेव और ट्रांस फेस जिसको मैच्योरिंग फेस कहते हैं। The cis and trans phases are entirely different and interconnected. The Golgi apparatus principally performs the function of क्या? पैकेजिंग करता है एंड ग्लाइकोसाइडलेशन करता है। देखो बाबू क्या करता है Golgi apparatus. Golgi apparatus courier company की तरह काम करता है। जैसे मान लो कोई सामान कहीं और से आ रहा है, गोल्जी अपैरेटस में उसका पैकिंग वैकिंग होगा और जहां जाना है वहां पे वेसाइकल्स के फॉर्म में चला जाता है, ठीक है। तो कुरियर कंपनी की तरह काम करता है तुम्हारा गोल्जी का अपैरेटस, ठीक है। तो to be delivered इधर टू द इंट्रासेलुलर टारगेट और सिक्रीटेड आउटसाइड द सेल, ये दोनों काम गोल्जी का अपैरेटस करता है, ठीक है। तो materials are to be packed in form of vesicles from ER fuse with the cis phase, ठीक है। ईआर से जो सामान आया वो सिस फेज पे गया, सिस फेज में फ्यूज हो गया, फॉर्मिंग वेसाइकल बना और उसके बाद वो ट्रांस फेज से निकल गया in form of maturing vesicle, trans in form of maturing vesicle. इसलिए गोल्जी अपैरेटस क्लोज कॉन्टैक्ट विथ तुम्हारा उससे रहता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के क्लोज कॉन्टैक्ट से रहता है, ठीक है। तो number of protein synthesized by ribosome on the endoplasmic reticulum, इसका ग्लाइकोसाइलेशन होता है, ठीक है, आर मॉडिफाइड से उनका ग्लाइकोसाइलेशन होता है। तो these are modified in the cisternae of Golgi apparatus before they become release from the trans phase, ठीक है। तो इसका ग्लाइकोसाइलेशन होता है, ठीक है। And Golgi apparatus plays a important role in synthesis of glycolipid and glycoprotein, ठीक है। तो ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन के सिंथेसिस के लिए गोल्जी अपैरेटस बहुत बहुत मेजर प्ले करता है। मतलब ग्लाइकोसाइलेशन ऑफ प्रोटीन जो है वो तुम्हारा गोल्जी अपैरेटस में हो रहा है, ठीक है। इस पे लेबलिंग के क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो वेसाइकल से आया और मैच्योरिंग वेसाइकल से निकल गया, इस तरह के क्वेश्चन आप गोल्जी अपैरेटस में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगला आते हैं लाइसोसोम्स, अगला आते हैं लाइसोसोम्स। लाइसोसोम्स को हम क्या कहते हैं भाई? लाइसोसोम्स को suicide bag of the cell भी कहते हैं, ठीक है। कुछ पॉइंट लिख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला, इसके पास एक्टिव एंजाइम्स होते हैं, ठीक है, इस पे क्वेश्चन आया हुआ है। इसके पास एक्टिव एंजाइम्स होते हैं, सॉरी, सिंगल लेयर्ड या सिंगल मेम्ब्रेन होता है, एस एच होता है, और जो सामान वो इनगल्फ करता है वो एटीपी के हेल्प से करता है। अब कोई मौत के कुआं में खुद से तो जाएगा नहीं, तो ये क्या है कि ये एटीपी का हाइड्रोलिसिस करके सामान को डालता है, एटीपी का हाइड्रोलिसिस करके सामान को डालता है इधर अंदर, तो यहाँ पे सारे सामान तुम्हारे हाइड्रोलिसिस ऑफ एटीपी से अंदर आते हैं, ठीक है। तो they are Membrane bound vesicular structure formed of packaging in the Golgi apparatus, ठीक है। An isolated lysosomal vacuole has been found which is rich in all types, all types of hydrolytic enzyme, जो हाइड्रोलाइजेस आ गया, सब कुछ, लाइपेज हो गया, प्रोटीएज हो गया, कार्बोहाइड्रेट हो गया, सब कुछ हो गया, which is capable of digesting carbohydrates, proteins, lipids and nucleic acid. ये सब चीज का काम होता है। मतलब name a substance, it can digest anything. It has 40 different types of hydrolyzing enzyme, 40 different types of hydrolyzing enzyme यहाँ पे होता है। हाँ जी बेटा, वो एटीपी होता है ना, यहाँ पे एटीपी यूटिलाइज करता है, सिंगल में एसिडिक पीएच होता है, contains active enzymes, again very important point जो आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, इट कंटेन्स एक्टिव एंजाइम। हाँ जी ठीक है। हाँ जुकाम हो गया है मुझे आज तो, चलो कोई नहीं, सुनो यार आज थक गए, अब हम लोग छुट्टी करते हैं, आगे बढ़े आगे। वैक्यूल अब कल करेंगे, वैक्यूल हो गया तुम्हारा, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, ध्यान से करेंगे, प्लास्टिड्स हो गया तुम्हारा, राइबोसोम्स हो गया, साइटोस्केलेटन है, सीलिया है, फ्लैजिला है, सेंट्रोसोम है, सेंट्रियोल है, न्यूक्लियस है, कल करते हैं, ठीक है। तो कल सेम टाइम 7 बजे हम लोग फिर से मिलते हैं, ठीक है। बहुत बड़ा हो जाएगा आज तो पॉसिबल नहीं है इसको खत्म करने, क्योंकि मैं थक जाऊंगा और अच्छा समझा नहीं पाऊंगा, ठीक है। तो हम लोग कल मिलते हैं, ठीक है। अच्छा by the way guys, special surprise आने वाला है तुम लोग को स्पेशल क्लास के फॉर्म में, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे फॉलो करो Unacademy dot com at the rate Anand sir zero one, यहाँ पे मुझे फॉलो करो। बहुत भयानक सरप्राइज तुम लोग के लिए आने वाला है, मैं कुछ प्लान कर रहा हूँ, ठीक है। जैसे मैंने 100 डे क्लास को स्टार्ट, इसी तरह से कुछ मैं प्लान करने वाला हूँ इस महीने भी, तो यहाँ पे मुझे आप फॉलो कीजिए टू स्टे ट्यून, ठीक है। सेकेंडली गाइस, पता है आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है अगर नहीं किया अभी तक, बेल आइकन दबाना है, और इस वीडियो को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है आप शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे तक इसका बेनिफिट पहुंच पाए, ठीक है। सेल यहाँ पे तुम्हारा इसका और ही रहा हूँ, ठीक है। फिर रह जाएंगे 7 चैप्टर्स, उनका देखते हैं कुछ ना कुछ क्या करना है। प्लांट फिजियो और सेल बायो का रह गया, तो उसका मैं देखता हूँ क्या करते हैं, ठीक है। बाकी जो बच्चे प्लस पे आना चाहते हैं, this is the optimum time for you guys, ठीक है। आप 1 ईयर का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, 2 ईयर का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, कोई भी सब्सक्रिप्शन लीजिए, आपको रेफरल कोड यूज़ करना है आनंद, ताकि आपको मिल जाए 10% का डिस्काउंट, ठीक है। जैसे ही आप रेफरल कोड आनंद यूज़ करेंगे आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा और आप मेरे साथ प्लस पे इनरोल कर लेंगे, ठीक है। तो आपके छोटे भाई है, बहन है जो कोटा जाना चाहते हैं, कोटा जाने से अच्छा है भाई कि आप यहाँ इंडिया के सारे अच्छे टीचर से आप एक सिंगल प्लेटफॉर्म पे पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो आप रिकमेंड कीजिए, दिलाइएगा उनको, रेफरल कोड आनंद यूज़ करेंगे ताकि वो मुझसे और स्पेसिफिक गाइडेंस ले पाए, ठीक है। चलो guys, I will see you in class, bye bye, good night. और कमेंट करके जरूर बताते रहना बाबू कैसा लग रहा है लेक्चर, ठीक है। I will see you in class, bye.